नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HP Amit education में। एजुकेशन फील्ड के कोर्सेज हमारे यहाँ पे चलते हैं, जिसमें हम जेबीटी टेट का जो अपकमिंग सिलेबस है उसमें क्या क्या पार्ट रहेगा, क्या नया चेंज हुआ है, वो सारा हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जेबीटी टेट नवंबर मंथ में टू टाइम्स हुए थे और दोनों बार जो जनरल अवेयरनेस है उसमें थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए थे। सबसे पहले आप बेसिक देखें, जो टोटल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो है 150। काफ़ी टाइम से यही पैटर्न है और इसी पैटर्न में जो है, जो है ये एग्जाम्स हो रहे हैं। अभी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, नो नेगेटिव मार्किंग। जो नए स्टूडेंट्स हैं उनको थोड़ा सा यहाँ पर बेसिक मैं बता रहा हूँ क्योंकि उनको पता नहीं होता कि नेगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है। तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। टोटल मार्क्स 150 और जो क्वालिफाइंग मार्क्स जनरल ओपन में 60% लेने पड़ते हैं, जो कि नंबर्स में लगभग 90 मार्क्स होते हैं। 90 मार्क्स। और जो रिजर्व कैटेगरी में है उनको 55% मार्क्स जो यहाँ पर क्वालिफाइंग जो है वो लेने पड़ते हैं, जो कि 82 एंड हाफ बनते हैं। तो 82, 83 मार्क्स आपको यहाँ पर लेने पड़ते हैं। आप यहाँ पर 83 मान के चलें कि 83 मार्क्स आपको यहाँ पर लेने पड़ते हैं। जो सिलेबस डिवाइड किया गया है वो पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है, आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। Psychology plus pedagogy, Hindi grammar, English grammar और बेसिक लिटरेचर भी हो सकता है इसमें, मैथमेटिक्स और जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज का जो पार्ट है इसमें काफ़ी चेंज लास्ट जो टैट हो रहे हैं वहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। जैसे इसमें जो इंक्लूड किया जाता है वो H P G K, H P G K के साथ Indian G K plus current affair, ये भी इसमें इंक्लूड रहता है। लास्ट ईयर नवंबर मंथ में एक स्पेशल टैट हुआ, उसमें ये पार्ट कुछ अलग तरीके से पूछा गया था। और उसके बाद जो टैट हुआ, जो इन जनरल एक साल में दो बार टैट होते हैं, तो एक नवंबर मंथ में होता है लास्ट में, तो उसमें एक अलग टाइप का पूछा गया था। तो इसमें हम किस तरीके से तैयारी करेंगे, इसमें आपको एच पी जी के भी बेसिक करना पड़ेगा, इंडियन जी के भी बेसिक करना पड़ेगा और साथ में आपको करंट भी इसमें करना पड़ेगा। तो किस तरीके से आप करेंगे, लास्ट सिक्स मंथ आप लेके चलेंगे, जिसमें जो भी मेन मेन हेडलाइंस रही हैं वो इसमें पूछी जा सकती हैं। पहले तो नहीं पूछे जाते थे, बट अभी जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उनमें करंट भी पूछा जा रहा है। स्टार्टिंग में देखें, साइकोलॉजी पेडागोजी थर्टी मार्क्स पूछे जाते हैं, जिसमें साइकोलॉजी पेडागोजी से संबंधित बेसिक थ्योरीज और भी टीचिंग एप्टीट्यूड से संबंधित महत्वपूर्ण जो प्रश्न रहते हैं वो सारे इसके अंतर्गत आते हैं। हिंदी इंग्लिश ग्रामर में जो भी टॉपिक रहते हैं ऑलमोस्ट सारे ही टॉपिक इसमें इंक्लूड होते हैं। ऐसे पिक एंड चूज जो एलिजिबिलिटी एग्जाम्स होते हैं उनमें नहीं होता है। जैसे स्कूल के एग्ज़ाम या कॉलेज के एग्ज़ाम्स थोड़े अलग होते हैं, उनमें आप बोल सकते हैं कि यही पर्टिकुलर सिलेबस रहेगा और यहीं से आएगा। यहाँ पर अगर हम हिंदी और इंग्लिश की बात करें तो ऑलमोस्ट सारे ही सारे ही जो टॉपिक हैं वो इंक्लूड रहते हैं। मोस्टली ग्रामर पार्ट जो यहाँ पर पूछा जाता है। मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स में भी तीस से पैंतीस टॉपिक बनते हैं, वो सारे इसमें पूछे जाते हैं। रीजनिंग नहीं पूछी जाती है अभी टैट में, सिर्फ जो प्योर मैथ है वो यहाँ पर पूछा जाता है। तो ये सिलेबस जेबीटी टैट का रहता है।
थोड़ा और डिटेल में इसे इलेबरेट करते हैं जिसमें आपको आइडिया मिल जाए कि किस तरीके से जो है ये सिलेबस रहेगा। फर्स्ट पार्ट में चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी को आप यहाँ पर डिस्कस करें, जिसमें जो मेन टॉपिक हमने लिए हैं जहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंसेप्ट ऑफ डेवलपमेंट कि विकास की जो अवधारणा है वो किस किस तरीके की रहती हैं बच्चों के ऊपर, वो सारा इसके अंतर्गत रहेगा। बेसिक कंसेप्ट ऑफ सीडीपी वो भी इसी के कंसेप्ट हैं। Intelligence theory, socialization process, assessment and evaluation study कि बच्चों का मूल्यांकन किस तरीके से होता है वो सारा ही प्रोसेस यहाँ पर पूछा जाता है। हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट, हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों ही जो है वो इफ़ेक्ट करते हैं बच्चे के ऊपर, तो किस किस तरीके से इफ़ेक्ट करते हैं वो सारा इसके अंतर्गत रहता है। Motivational learning, individual differences, individual development, child thinking, बच्चे की सोच किस तरीके से डेवलप होती है, child development, special needs according to age, child centre and progressive education, inclusive education, जो स्पेशल चाइल्ड होते हैं उनको किस तरीके से सभी के साथ एजुकेशन दी जाए वो सारा ही समावेशी शिक्षा में रहता है। Next teaching method and principles, तो ऑलमोस्ट इनके नियर बाई हमें इस पार्ट में क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। ये पार्ट इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। नेक्स्ट है हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण में जो ऑलमोस्ट टॉपिक पूछे जाते हैं वो हमने यहाँ पे मेंशन किए हैं। संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, कारक, संधि विच्छेद, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, शुद्ध अशुद्ध वाक्य, शुद्ध अशुद्ध शब्द भी आ सकते हैं। हिंदी व्याकरण, चिन्ह, मुहावरे, रस, छंद, अलंकार, समास, तद्भव, तत्सम शब्द, वाच्य, प्रत्यय और उपसर्ग, सामान्य साहित्य, ये सारे ही टॉपिक जो इसके अंतर्गत रहते हैं। सामान्य साहित्य में जैसे बेसिक बेसिक जो बड़े बड़े ऑथर्स हैं उनकी बुक्स पूछी जा सकती हैं और भी मिलते जुलते प्रश्न इसके अंतर्गत पूछे जा सकते हैं। बाकी मोस्टली व्याकरण पार्ट पूछा जाता है हिंदी का, तो ये सारे ही टॉपिक इसके अंतर्गत रहते हैं। थर्टी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और ये स्कोरिंग पार्ट रहता है। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट इंग्लिश ग्रामर का है, इसमें भी थर्टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, one question one marks carry करता है।
इसमें जो मेन टॉपिक रहते हैं जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, noun, pronoun, adjective, adverb, sentences, article, voice, prepositions, narrations, narrations, voice, prepositions, synonymous, antonymous, one word substitution, यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन टॉपिक के ऊपर अपने विशेष नज़र यहाँ पे रखनी है। Next, tenses, number, gender, anonymous, synonymous, correct spelled, one word substitution और फ्रेजेस, इन सभी टॉपिक से जो है वो क्वेश्चंस बनते हैं। तो मेन टॉपिक जैसे आप सभी ने ही प्रीवियस एग्जाम्स देखे होंगे, सिनोनिमस, एंटोनिमस ज़्यादा क्वेश्चन पूछे पूछे जाते हैं, नरेशंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रेपोजिशंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एडजेक्टिव एडवर्ब से संबंधित भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से भी ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन टॉपिक्स के नियर बाई ही सिलेबस रहता है। तो इंग्लिश ग्रामर में ये जो सोलह टॉपिक हैं ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पार्ट मैथमेटिक्स का है। मैथमेटिक्स में भी तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वन क्वेश्चन वन मार्क्स यहाँ पर कैरी करता है, जिसमें जो मेन टॉपिक यहाँ पर मैंने लिए हैं जहाँ से ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम एक बड़ा टॉपिक है, इसके अंतर्गत बहुत से बेसिक पॉइंट पूछे जाते हैं। Fraction, BODMAS, LCM, HCF, square root, cube root, square और क्यूब से संबंधित क्वेश्चन भी रहते हैं। Ratio and proportion, surd and surds and indices, profit and loss. इनके अलावा और भी टॉपिक्स हैं जैसे सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, ये अलग अलग टॉपिक हैं सारे ही। Time and distance, age relations problem, problem on trains, रेलगाड़ी से संबंधित प्रश्न, mensuration, algebra, boat and stream, trigonometry, simplifications, discount, mean median mode, average, geometry, polygon. इनके अलावा टाइम एंड वर्क और भी बहुत से टॉपिक रहते हैं, जैसे उनको मैंने कंबाइन कर दिया, जैसे मेंसुरेशन। मेंसुरेशन के अंतर्गत टू डी और थ्री डी के बहुत से टॉपिक आ जाते हैं, जैसे वर्ग, आयत, सर्कल, वो सारे टॉपिक इसके अंतर्गत ही आते हैं, जिसमें क्वाड्रिलेटरल्स और भी बहुत से टाइप उनके रहते हैं, तो वो सारे ही मेंसुरेशन के अंतर्गत टॉपिक आते हैं। तो मैंने शॉर्ट करके आपको यहाँ पर 21, 22 टॉपिक बताए हैं जो कि मैथमेटिक्स के अंतर्गत रहते हैं। ऑलमोस्ट मिलाकर ये 30 टॉपिक हैं, 30 प्लस टॉपिक हैं जो मैथमेटिक्स का जो पार्ट है इसको कवर करते हैं।
नेक्स्ट जो पार्ट है वो जनरल अवेयरनेस का, इसमें भी थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे और वन मार्क्स वन क्वेश्चन जो वो कैरी करेगा, मीन्स कि तीस क्वेश्चन आएंगे और तीस नंबर जो उनके आपको मिलेंगे। जनरल अवेयरनेस को आप थोड़ा डीप स्टडी करेंगे क्योंकि यहाँ से लास्ट जो हम टैट देख रहे हैं वहाँ पर काफ़ी चेंज हमें देखने को मिला है। इसमें सबसे पहले Indian GK, Indian GK, Indian GK में आपको हिस्ट्री भी करना पड़ेगी, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये सारे ही इसके अंतर्गत आते हैं। इसके साथ general science, general science, current affair, current affairs पूछा जा रहा है, ये नेशनल भी हो सकता है, इंटरनेशनल भी हो सकता है और एचपी से संबंधित भी हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट इसके अंतर्गत रहते हैं। आगे, आगे इसमें एच पी जी, एच पी को लेते हैं क्योंकि एचपी से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लास्ट के हम टैट देख रहे हैं तो मिक्स जीके पूछा जा रहा है, बट जो पहले टैट पूछे जाते थे, आज से हम दो साल तीन साल पहले की बात करें तो एचपी जीके ज़्यादा पूछा जाता था। तो उसके अंतर्गत कौन कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं, तो ज्योग्राफी पार्ट पूरा, ज्योग्राफी पार्ट के अंतर्गत जैसे हिमाचल प्रदेश के ज़िले कौन कौन से हैं, कहाँ कहाँ पे लगते हैं, किस तरह पड़ते हैं, सारी डायरेक्शंस आपको पता होनी चाहिए। प्लस ज्योग्राफी पार्ट में जैसे ही माउंटेन रेंजेस हैं, पासिस हैं, मैं कुछ टॉपिक यहाँ पे लिख रहा हूँ, जैसे चोटियाँ, पासिस, झीलें, glacier, waterfall, waterfall, springs, wild life sanctuaries, wild life sanctuaries, national park, ये कुछ ज्योग्राफी पार्ट के टॉपिक हैं। इनके अलावा ऑल डिस्ट्रिक्ट्स, जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं इनके बारे में आपको डिटेल में नॉलेज होना चाहिए। जो भी बारह डिस्ट्रिक्ट हैं इनकी ज्योग्राफी प्लस हिस्ट्री कहीं से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जिसमें जो जनगणना वगैरह हो रही हैं, सेंसस वगैरह जो हुए हैं, ठीक है, तो उनसे भी क्वेश्चंस यहाँ पर बनते हैं। Art and culture, art and culture HP का, एचपी का जो बजट हर साल आता है, करंट में ही आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। बजट और इकोनॉमी रिपोर्ट हिमाचल प्रदेश की आती है हर साल, ठीक है, बजट रिपोर्ट और एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन मीन्स कि जैसे हिमाचल प्रदेश में बहुत से कमीशंस हैं जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं, कि ऐसे संस्थाएं भी हैं जो ट्रेनिंग वगैरह भी करवाती हैं, ठीक है, तो उनके बारे में भी आपको उसमें नॉलेज होना चाहिए। तो इनके नियर बाई ही एग्ज़ाम में क्वेश्चन एच से संबंधित पूछे जाते हैं। जो हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं वो हमारे साथ भी तैयारी कर सकते हैं। हम इसमें डिटेल में क्लासेस प्रोवाइड करवाते हैं जेबीटी टेट से संबंधित, और आपका स्टेप बाय स्टेप पूरा सिलेबस कवर करते हैं। अभी हम यहाँ पर ऑफर दे रहे हैं क्योंकि अभी टाइम है, अगर आप अभी ज्वाइनिंग करेंगे तो आपको बेनिफिट इसका मिलेगा। जब आप लास्ट में ज्वाइन करते हैं, लास्ट के एक या दो मंथ में, तो मुश्किल हो जाता है सिलेबस कवर करना, क्योंकि जैसे हम मैथ की बात करें तो बहुत सा सिलेबस आपका रहता है, लैंग्वेजेस में बहुत सा सिलेबस है, साइकोलॉजी पार्ट में भी काफ़ी टॉपिक रहते हैं। तो आप यहाँ पर स्क्रीन में नोट डाउन कर सकते हैं, यहाँ पर हमने मेंशन किया है क्या क्या आपको मिलेगा, ये सभी इसमें इंक्लूड रहेगा। Live classes, recorded classes, mock test, notes, सब कुछ आपको हम यहाँ पे प्रोवाइड करवाएंगे। और घर बैठे आप इसमें क्लासेस लगा सकते हैं। अगर क्लासेस नहीं लगाना चाहते हैं तो नोट्स भी आपको इसमें हम प्रोवाइड करवा देते हैं। तो आई आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।